कैसे हो जवानों, आशा करता हूँ कि सभी लोग शानदार जबरदस्त होंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि RPF Constable दरोगा जिस तरह की आपकी एलिजिबिलिटी होगी, काफ़ी अच्छे तरीके से आप जो है फॉर्म को भर लिए होंगे। यदि अभी तक आपने फॉर्म को नहीं भरा है तो तत्काल प्रभाव से 10 तारीख तक फॉर्म भर दे, क्योंकि हो सकता है 10 तारीख के बाद आपका लिंक काम ना करे, फिर आपको परेशानी होगी। और डॉक्यूमेंट्स का ख्याल रखते हुए काफ़ी अच्छे तरीके से फॉर्म भरिए ताकि फ्यूचर में कोई आपको प्रॉब्लम ना हो। बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पे पड़े हुए हैं, उसको आप देख के और उससे कुछ हेल्प ले सकते हैं। देखिए, RPF Constable दरोगा कहीं ना कहीं आप फॉर्म भर रहे होंगे तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि इसका एग्जाम कब तक होगा। तो अभी आरआरबी के द्वारा एक टेंडर पब्लिश कर दिया गया है। टेंडर में बेकायदा जितने आरआरबी के द्वारा वैकेंसी पब्लिश की गई है अभी तक या फ्यूचर में आने वाली वैकेंसी है, सबका जो है टेंडर एक ही जगह ये लोग करा रहे हैं। इसमें साफ-साफ शब्दों में मेंशन किया गया है कि एक से लेके सेवेंथ पे तक जितने हम लोग वैकेंसी कंडक्ट करवाएंगे, मतलब पब्लिश करेंगे, उसका एग्जाम करवाना है। उसके अलावा रिजल्ट का पैनल भी सेट इन्हीं लोगों को करना है।
मतलब पूरा
मतलब प्रोसेस से रिलेटेड इन लोगों ने जो है टेंडर को पब्लिश कर दिया है।
अब देखिए
उसमें जो है बहुत सारी कंपनियों ने अपना न्योता डाला है, लेकिन उसमें से तीन कंपनी को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। और उस तीन कंपनी में देखिए कौन सी कंपनी जो है कंफर्म होती है ये तो आगे पता चलेगा, लेकिन ज्यादा पॉसिबिलिटी बन रही है उसके बारे में समझिए। देखिए, अगर हम लोग बात करें तो टीसीएस, टीसीएस के बारे में सभी लोग जानते होंगे, काफी अच्छा इसका मतलब रिकॉर्ड रहा है एग्जाम कराने में, पेपर आउट वगैरह नहीं होता है, ट्रांसपेरेंट तरीका से एग्जाम ये करवाता है टीसीएस। तो ज्यादा संभावना बन रहा है कि टीसीएस जो है आपका एग्जाम कराए।
तो जहां तक
इस उम्मीद है कि आपका जो है टीसीएस कंपनी ही जो है इस एग्जाम को कराएगी और यही मतलब 99% मान के चलिए कि यही कंपनी जो है आपकी एग्जाम कराने वाली है। अभी आरआरबी के द्वारा जो है तीन चार वैकेंसी को पब्लिश किया गया है, जिसमें से पहली वैकेंसी की बात करें हम लोग तो आपकी एएलपी है। तो फर्स्ट प्रायोरिटी एग्जाम करवाने का इसी वैकेंसी का रहने वाला है। फिर इसके बाद से जो है टेक्नीशियन का है। टेक्नीशियन के बाद की जो संभावना है आपकी वो है आरपीएफ की। अब आरपीएफ में भी दो वैकेंसी है, एसआई और कांस्टेबल। ठीक, तो ये समझ लीजिए कि तीन नंबर पे आएगा। तो जब भी इसका एग्जाम चालू होता है, एग्जाम मतलब तीसरे नंबर पे ये आरपीएफ आने वाला है। तो इलेक्शन के बाद तत्काल प्रभाव से आपको एग्जाम देखने को मिलेगा। तो जहां तक उम्मीद है आरपीएफ अगर एसआई कांस्टेबल के एग्जाम को हम लोग बात करें तो ये एग्जाम जो है आपको अगस्त, अगस्त या सितंबर मतलब अगस्त सितंबर के आसपास जो है पूरी पूरी संभावना बन रही है कि इसका एग्जाम आपको देखने को मिले। तो देखिए उस हिसाब से आप लोग तैयार रहिए। अब देखिए एक चीज है कि आपको ये भी पता चल गया कि कौन सी कंपनी को टेंडर दिया जाने वाला है, जिसमें से पूरा चांस बन रहा है कि टीसीएस को मिलेगा। इसके साथ साथ आपने फॉर्म भी भर रखा है, सब कुछ इसका एक पहले ही कैलेंडर जारी करके बता दिया गया था कि हम लोग ये वैकेंसी इस समय इस समय देने वाले हैं। तो अगर आपके पास उस तरह की क्वालिफिकेशन होगी तो आप सारा फॉर्म को भरिएगा। और रेलवे की एक और खास बात है, जैसे कि टीसीएस मान लेते हैं कि आपका ले लेता है, तो इसके पास एक अपना क्वेश्चन बैंक होता है, मैथ के लिए, रीजनिंग के लिए, जीके जीएस के लिए, समझ रहे हो, करंट अफेयर के लिए, ये आपका एक क्वेश्चन बैंक होता है। और उसी क्वेश्चन बैंक से ये सब अपना क्वेश्चन सेट करते हैं एग्जाम में, समझ रहे हो। तो मान लेते हैं कि जैसे टीसीएस लेता है तो ये एसएससी का जितना सारा एग्जाम था लगभग टीसीएस ही करवाता था। अब जो है एसएससी ने भी जो है अपना कैलेंडर जारी किया था टेंडर से रिलेटेड, तो उसमें भी जो है कुछ अलग तरह के चेंजिंग आपको देखने को मिले। तो कहीं ना कहीं टीसीएस के बारे में बात करें तो इसके बारे में सभी लोग अवेयर हैं, जहां तक है जो एक दो एग्जाम दिए होंगे वो अवेयर होंगे। यहाँ तक कि स्टेट की भी बहुत सारी वैकेंसी है जो टीसीएस आपको करवाता है। तो कहीं ना कहीं इसका क्वेश्चन कैसे पैटर्न होता है, किस तरह से एग्जाम करवाता है, लगभग मोस्टली लोगों को पता है। ठीक, तो आप जो है कायदे से तैयारी करिए। आपको सब कुछ पता चल गया है कि भैया एग्जाम इसका जो है अगस्त के आसपास होने वाला है, कंपनी भी कंफर्म होने वाली है, लगभग टीसीएस लेने वाली है, फॉर्म भी आप भरिए लिए। तो अब आपके बचा तैयारी, तो तैयारी आपको करना है मैथ, रीजनिंग और उसके बाद जीके जीएस, ये तीन आपका जो है समझ लीजिए कि बैकबोन का काम करने वाला है। सबसे ज्यादा आपको ध्यान देना है मैथ रीजनिंग पे, यही आपका स्कोरिंग पार्ट होने वाला है। यहाँ से सत्तर क्वेश्चन रहेंगे और ये आपसे पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यही सब कोशिश करना है कि सत्तर में सत्तर क्वेश्चन सही कर दे, और यहाँ से बीस पच्चीस तीस भी क्वेश्चन सही हो जाता है तो आराम से आपकी रिजल्ट हो जाएगी। ठीक, तो तैयारी पे बिल्कुल फोकस करिए। ये एक काफ़ी महत्वपूर्ण जॉब है, आपको ये पता है, काफ़ी अच्छी सैलरी के साथ। तो आप जी तोड़ मेहनत करिए और ये मत सोचिए कि इतना लिमिटेड सीट है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपके पास यदि पोटेंशियल होगा तो आप डेफिनेटली इसमें से अपना एक सीट ले लोगे, क्योंकि एक ही सीट से आपको मतलब होना चाहिए, ना कि इतना कम सीट है, ये है वो है। ठीक, ये सब बेकार की बातें हैं। तो देख लीजिए और अपने तैयारी में लग जाइए। अगस्त सितंबर तक जो है आपकी एग्जाम होने की पूरी पूरी संभावना है।